I am Ravi Jain. आज हम देखेंगे कि GeM Portal पे आप एज सेलर है तो कैसे, या एज ए बायर है तो कई बार क्या होता है कि लोगों के बहुत सारे डाउट आते हैं कि हम लोग कैसे करें, कैसे प्रोसीड करें, हमें पता ही नहीं है कुछ। तो आप चाहे बायर हो चाहे सेलर हो, और आपको मतलब हम लोग वीडियो बना के बता रहे हैं हर चीज़, फिर भी उसके अलावा भी GeM Portal पे ट्रेनिंग मॉड्यूल दिया हुआ है, उसको कैसे एक्सेस करना है ये आपको समझना है। तो आपको gem gem dot G O V dot in type करना है आपके, और उसके बाद आप जाएंगे तो उसमें GeM Portal पे एक है ट्रेनिंग मॉड्यूल, उसमें जाइए। और अगर आप सेलर्स हैं, फॉर एग्जांपल आप सेलर्स हैं, तो आपको सेलर्स में इंट्रोडक्शन ठीक है, सेलर फंक्शनलिटी क्या है, सेलर का रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, पेन के यूज के आधार यूज करते हुए प्रोफाइल कैसे अपडेट करना है, उसका यहाँ पर वीडियो भी है, ये वीडियो खुलेगा और यहाँ पर पीडीएफ भी है जिसमें पूरा समझाया हुआ होगा कि कैसे आप पेन का यूज़ करते हुए, आधार का यूज़ करते हुए आ, कैसे आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, पूरा डिटेल्ड स्टेप वाइज स्टेप दी हुई है। ऐसे ही catalogue मैनेजमेंट के लिए, catalogue मैनेजमेंट आप प्रोडक्ट का, सर्विस का, ओईएम पैनल का, रीसेलर पैनल का, इमेज अपलोड कैसे प्रोसेस है, रिजेक्टेड ब्रांड है तो क्या है, क्लोन catalogue फंक्शनलिटी क्या है, रिजेक्टेड catalogue क्या है, डिसकंटिन्यूड प्रोडक्ट क्या है, पेयर कैट करना catalogue को, ब्रांड अप्रूव करना है, एमआरपी के लिए सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स क्या है, catalogue के लिए बिड और आरए में कैसे पार्टिसिपेशन करेंगे, emd और पीबीजी क्या रिक्वायरमेंट है, आरए पार्टिसिपेशन कैसे करेंगे, बिड पार्टिसिपेशन कैसे करेंगे, आइटम वाइज करेंगे, ऑर्डर फुलफिलमेंट क्या करेंगे, ये सब जो चीज़ें हैं कि सप्लीमेंट्री इनवॉइस कैसे रिव्यू कर रहे हैं, सर्विस की कैसे इनवॉइस कर रहे हैं, ऑर्डर प्रोसेसिंग कैसे कर रहे हैं, इनवॉइस कैसे जनरेट कर रहे हैं ओम GeM Portal पर, ये जब सब चीज़ें बिल्कुल दी हुई है। चाहे आप बायर हो, बायर हो तो बायर के केस में भी आप ये सारे देख सकते हैं कि कैसे प्रोक्योरमेंट मोड्स में, प्रोक्योरमेंट में, रजिस्ट्रेशन में, ऑर्डर प्रोसेसिंग में, ये सब चीज़ें आप यहाँ पर बिल्कुल देख सकते हो। तो आपको I hope आपको ये समझ में आया होगा कि कंसेप्ट क्या है। कंसेप्ट ये है कि आपको कहीं भी ट्रेनिंग, एक तो इनकी कंटिन्यूस ट्रेनिंग होती रहती है जो हमने पिछले वीडियो में बताया था। दूसरा जो एस्पेक्ट है कि आप जो इनके वीडियोज हैं, ये लोग अपने और वीडियो या जो टेक्स्ट मतलब पीडीएफ डॉक्यूमेंट है वो डालते रहते हैं, आप वहाँ पर जाके भी देख सकते हैं। बीच बीच में हम लोग अपना वीडियो दे रहे हैं, जो वो वीडियो है वो क्या है उस चीज़ को एक्सप्लेन कर रहा है कि क्या होता है, उसका मतलब क्या है, उसका लॉजिक क्या है, उसका वे वे क्यों, वो ऐसा ही क्यों कर रहे हैं, उस तरीके से समझा रहे हैं ताकि आपके लिए ईज रहे। पर जो बेसिक स्टैंडर्ड चीज़ें हैं आप उनको, उनके लिए इनको भी फॉलो कर सकते हैं। और ये चीज़ इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये इसको कंटिन्यूसली अपडेट करते रहते हैं। जैसे इसको फोर फरवरी को ही अपडेट किया है इन लोगों ने, तो अगर कुछ भी नहीं, क्योंकि gem बड़ा डायनेमिक प्लेटफॉर्म है, जैसे मैंने कोई वीडियो बनाया तो हो सकता है कि एक साल बाद उसमें कुछ पार्ट्स जो हैं वो ऐड कर देंगे, तो वो पार्ट्स के लिए आपको वापस से रिव्यू करना पड़ेगा, वापस से देखना पड़ेगा कि वो चीज़ को हम कैसे कर सकते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you very much. तो आप gem फैसिलिटी का पूरा यूज करिए। Thank.